Hello beautiful stars, welcome back to my channel, stars, mystic and changers में आपकी हो, तो आप सभी का दिल से welcome करते हो गाइस तो आज की energy theme for today, आप सभी के लिए क्या कहती है, यही हम जानेगे guys, तो बने रही मेरे इस video पर और इस channel पर अगर आप लोग नए हैं तो आप सभी का दिल से स्वागत है guys, फ्लीज दो subscribe to this channel and also hit the bell notifications to get the updates from this channel तो चलिए बढ़ते हैं cards की तरफ, सबसे पहले आपकी energies यहां पर grab करते हैं, high priestess and three of air की energies में बने हुए हो तो आपके life में कुछ consecutive situations या कुछ events इस तरह से चल रहे हैं जहां पर एक तरह की heartbroken situations में आप channel हो चुके हो guys जहां पर बहुत सारी चीज़ें आप लोग के लिए uncertain होंगी, कोई relationship होगा आपके life में जो आपको बहुत जादा प्रेन देता है या फिर आपकी जो life की conditions हैं, जो आपके अभी हालात हैं वो आपको एक clarity नहीं दे रहे होंगे शायद unknown fears आप sense कर रहे होंगे, worst case scenarios आप देख रहे होंगे ऐसा इसलिए होता है guys, क्यूंकि जब आप forefront पर positive results नहीं देख पाते हो या फिर एक एक तरहा का repetitive pattern, बिल्कुल same चीजें loop में चलना ये जब कोई इनसान अपने forefront पर होता हुआ देखता है तो एक तरह से उम्मीद जो है वो collapse होने लगती है तो यहाँ पर आपको लगता है कि आपने सोचा था कि बहुत time तक आपने यहीं सोचा था कि यहाँ पर मैं patience रखूंगी या रखूंगा मैं यहाँ पर चीजों को बहुत ही go with the flow वाली energies में लेकर बढ़ूंगा या बढ़ूंगी यहाँ बट यह चीज आप पर भारी पढ़ रही है यह चीज आपके लिए backfire कर रही है आपके life के बहुत सारे areas इन सारी चीजों को लेकर mess up होते जा रहे हैं specially आपके life की वो जो serenity है वो एक जो peace है वो यहाँ पर toss पर है वो एक तरह से खत्रे में है तो आप नहीं चाहते हैं इन सारी चीजों को इसी तरह से continue करना हो तो शायद आपका जो higher self है वो आपको किसी decision making के तरफ पुश कर रहा होगा but decision making आप ले नहीं पा रहे होंगे आपको exactly समझ में नहीं आ रहा है कि आपको अभी करना क्या है तो जरूर एक तरह की stuck energies बहुत सारी divine feminines आज मैं सूस कर रही होगी लैस तो शायद आप एक तरह का pain भी sense कर रहे होंगे कि आप तक आपको results देखने को क्यों नहीं मिल रहे है जबकि आपने यहाँ पर बहुत ज्यादा इमांदारी बढ़ती होगी कि आप बहुत जादा honest रहे होंगे, loyal रहे होंगे, इस connection पर, इस situation पर और आपने अपना 100% यहाँ पर लगाया होगा बट जो fruition आप देखना चाह रहे थे वो delay होती जारी है, वो push होती जारी है तो ऐसी सूरत में आप क्या कर सकते हैं, शायद यह सोच रहे होंगे यहाँ पर बहुत सारे लोग अपनी intuitions को भी नहीं समझ पा रहे होंगे, guys और जब intuitions पर भी clarity नहीं होती, तो इसका ज़रूर एक मतलब यह होता है कि आप कहीं पर कुछ तो गलत कर रहे हों, या फिर over giving, किसी की तरफ over giving बने रहना बस इस hope में के हम यहाँ पर unconditional होते हैं, तो हमें in return कुछ न कुछ ज़रूर मिलेगा बट कब तक आप people pleasing बने रहेंगे, this might be your question to yourself तो yes, इसी बात के बारे में आप लोगों को figure out करना पड़ेगा, guys कि आपका क्या approach होना चाहिए यहाँ पर तो एक चीज आप यह कर सकते हैं, guys, यहाँ पर ऐसी सुरत में आप कुछ time किसी situation से एक break ले सकते हैं, चीज़ों को deeply analyze कर सकते हैं सोच सकते हैं, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो just write it down जो भी आपकी problems हैं भी फिलाल के लिए, उन सारी चीज़ों को लिख लो देखो के कहां पर आपकी सबसे ज़्यादा problem लाए करती हैं और उसका immediate solution अप क्या find out कर सकते हो, यह चीज आपको ज़रूर करना है क्यूंकि हो सकता है, आप जुस perspective से चीज़ों को देख रहे हों, तो perspective वलत हो सकता है क्यूंकि intuitions तो हमारे साथ बना रहता ही है, और intuition आपको कहीं न कहीं channel कर ही रहा होता है लेकिन हम हमारे mind की एक तरह की interference की वज़ा से या फिर past events का repetitive patterns में चलने को लेकर हम बहुत सारी चीज़ों को understand नहीं कर पाते हैं, हमारे सामने clarity शो नहीं हो रही होती है तो ऐसी situation यहां पर जिस किसी की भी बनी हुई है, उनसे यहीं मैं कहना चाहूंगी कि just take some time off from your daily routine या जो भी आप कर रहे हो अभी, वहां से एक time off लेकर आपको चीज़ों को deeper ways में analyze करना पड़ेगा अगर आप अपने person से भी break लेना चाहते हैं, तो just go for it क्योंकि आपको यह करना पड़ेगा, कुछ time out लेकर यहां पर आप बहुत सारी बातों को contemplative ways में सोग सकते हैं, figure out कर सकते हैं, और एक जो भी possible immediate solutions आप अगर find out कर पा रहे हैं, तो वो आप कर सकते हैं On the other hand, आपके person की energy, यानि कि जिस person के लिए भी आप इन सारी energies में बने वे हों, उनकी energies क्या कहते हैं, आप 10 of water की energies में, they are really, really relaxed, they are happy, they are contented, they are fulfilled, इनकी life बहुत ही अच्छी चल रही होगी, guys, यह जहां पर भी बने होगे हैं, they are very, very happy, यह एक achiever बन गए हैं, और इन तक चीजें हो सकता हैं, खुद बखुद पहुद पहुँच रही हैं, इन्हें कुछ जादा extra effort करना नहीं पढ़ता होगा, अगर इनके career की बात करें, त जहां पर यह एक king या queen की तरह राज कर रहे होंगे, first of all, and अगर relationship की बात करें, तो इनके family, friends, सब कुछ बहुत ही जादा एक beautiful relationships में इनके साथ बने होंगे, मतलब एक contentment, एक ऐसी life जहां पर इनसान हर वो चीज़ अचीज़ कर लेता है, जिसके लिए भी इस इनसान ने hope की ह होती है, तो साथ ही साथ आपका भी प्यार पाकर यह बहुत जादा खुश होंगे, guys, आपका जिस तरह भी behavior उनकी तरफ जाता है, हमने people pleasing की बात की थी, right, तो आपने इन्हें प्लीज करने के लिए वो सब कुछ किया होगा, जो शायद आपने अपना जो real side है, या real जो feelings हैं उसको conceal करके आपने इस person के सामने वही सारी बातें कही होंगी, जो यह सुनना चाहते हैं, और आपने इन्हें बहुत जादा extra attention भी दे कर रखा है, आप इनके लिए extra available रहते हो, guys, तो इन सारी बातों से आपके person तो बहुत जादा खुश हैं, लेकिन आपके energy is stream होती जा रही हैं, और इसको हम एक imbalanced situation कहेंगे, energetically this is not allowed, क्योंकि जब कभी ऐसी चीजें कहीं पर भी हो रही हैं, तो जरूर जो person over giving है, उस person को तुप जाना चाहिए, चीजों को दुबारा से, you know, review करके देखना चाहिए, details को review करके देखना चाहिए, पता करना चाहिए कि अब हमें यहा सारी repeat हो रहे हैं, तो कुछ तो गड़बड है, आपके perspective में नहीं हो सकता है, इस situation में या इस person के साथ, कुछ तो ऐसी चीजें हैं, जो आपको ठीक करनी पड़ेगी, अपने end पर, और कहा जाता है, जब आप किसी के लिए एक तरह से बहुत जादा chasing energy में बने रहते हो, तो आजाती है कि वो person आपको granted लेने लगता है, तो ऐसी सूरत में आप इस person को एक trigger दे सकते हो, guys, अपनी availability को minimal करके, least ways में present करके, आप इस person को एक तरह का reality check दे सकते हो, कि आप हर बार इनके लिए pleasing energies में नहीं बने रह सकते हैं, क्योंकि आपकी भी life है, आप आप भी यहाँ पर एक equal give and take देखना चाहते हो, आप भी justice चाहते हो इस connection में, बैलन्स देखना चाहते हो, इस तरह से आप चीज़ें पर सकते हो, guys, otherwise, आप इन्हें straightly communicate करके बदा सकते हो, कि आप क्या चाहते हो यहाँ पर, क्योंकि this person is really, really happy, शायद आप इनके तरह जिस तरह का भी communication रख रहे ह है, वो शायद इस person के लिए enough है, जब इनके लिए enough है, आपके लिए enough नहीं है, तो यहाँ पर आप over giving है, it is so simple, isn't it, तो यहाँ पर आपको stand लेना चाहिए, तो यहाँ पर seven of air की energies बनी हुई है, एक independenceी ज़रूर आपको देखनी चाहिए, guys, अगर आप इस person के साथ को dependency बने इस person के energy या फिर इस person का, जितना भी आपको time मिल रहा है, attention मिल रहा है, अगर उस चीज से ही आप satisfy होने की कोशिश कर रहे हो, तो no, यहाँ पर imbalanced situation है, और ऐसे situations को, ऐसे cycles को आपने end जरूर करना है, क्योंकि इस तरह के phases में आप बने रहोगे, तो eventually you guys are not going to reach anywhere, getting my point, तो yes, कभी कभी ऐसा cycle आप देख रहे हो, जहाँ पर सब कुछ आप के हाथ से छूटने लग रहा हो, तो आपको stop हो जाना चाहिए, और अपने लिए time ज़रूर ले लेना चाहिए, जहाँ पर आप अपने लिए कुछ कर रहे हो, and it is all about the freedom, आप हर बार एक diplomatic ways में बने नहीं रह सकते आपको अपने दिल की सुनना चाहिए, आपका दिल क्या कहता है आपसे, अगर आपको लगता है कि this person belongs to you, तो यह कहीं नहीं जाने वाले, यहाँ पर extra attention देकर अपनी extra availability रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहीं आपसे कहा जा रहा है कि आप अपने लिए जिया करें, सबसे पहले self love practice करना बहुत जरूरी होता है इसके, हम खुद को किस हद तक ground कर सकते हैं अपनी अपनी lives में, यह हमें देखना होता है, जब हम हमारी life में पूरी तरीके से खुश हैं, contented हैं, तब आप किसी person की तरफ energetic approach रखना चाहते हो, तो then it is fine, अगर आप ही की life missed up है, ऐसी सूर और आपको जब वो नहीं मिलेगा, तो आपकी life वैसे भी खाली थी, और इस person से expectations रखने की बाद भी आपको कुछ नहीं मिल रहा है, तो आपकी हालत क्या होगी आप, of course, एक heart broken situations में ही आओगे, एक pain में ही आओगे, वहां से heal हो पाना आपके लिए बहुत जादा मुश्किल होगा, है न, तो यस, यहां पर बहुत सारी feminine की यही conditions हैं, तो आपको एक healing practice करने होगी, अपने लिए self love में आना होगा, patterns को change करना होगा, अपनी availability को least करना होगा, energetic ways पर least giving बनना पड़ेगा, और अपनी worth and values person को दिखाया जाए, भली यह आप किसी भी form में कर सकते हैं, try doing that, अगर आप कुछ time के लिए गायब होकर इन्हें अपनी value या अपनी worth present करना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं कि आप क्या हो, तो just show that, तो यह चीज़ आप कर सकते हो, ताकि इस person की जो भी गलत फहिमी या खुश फहिमी है कि यह आप से जादा इन्होंने आपको ग्रैंटर ले लिया है, तो इनको एक reality check मिले, कि आप हर बार उसी तरह से बने नहीं रह सकते हैं, तो इस particular situation में universe अगर आपको कोई sign देना चाहता है, तो क्या है, blessings की energies यहाँ पर appear हुई हैं guys, remember a rainbow is just white light unpacked, even when life seems dark, it is still full of blessings waiting to be uncovered, counting them will bring back rainbows to your day, so just don't lose hope, अगर अभी आपकी life में सब कुछ on a darker levels बना हुआ है, तो याद रखना, blessing in disguise रहती हैं आपके साथ जुड़ी हुई, किसी की दुआएं, किसी की prayers, किसी की best wishes आपके साथ पल पल चल रही होती हैं guys, आपके अपनों की, तो अगर आप आज बहुत जादा down महसूस कर र रहे हैं, एक तरहा की procrastinations आप देख रहे हो यहाँ पर, प्रोकन हार्ट मैसूस कर रहे हो, stagnant situations आप अगर देख रहे हो, अपने पोर्फेंट पर देंज स्टॉप, and start counting on those blessings, whichever you have already in your life guys, इससे यह होगा कि आप सबसे पहले gratitude practice कर रहे हैं, और जब आप gratitude में आते हैं guys, तो आप और ज्यादा blessings को attract करते हैं, आप की situations सही होने लगते हैं, आप हर हाल में अगर God की तरफ, universe की तरफ, एक thankful energies में बने रहते हो, तो आप और भी ज्यादा अपनी life में positivity ही attract कर रहे होते हैं, तो यह आपने करना है, और अगर अभी कुछ नजर नहीं आ रहा है, तो just wait for the right time, universe is working behind the scenes for you guys, तो यहाँ पर दिल छोटा करने की जरुड़त नहीं है, सब कुछ eventually आपकी life में resolve हो जाएगा, यही थाच के shift में, I don't know, इतने सारे लोगों के साथ यह जो shift है, रिसुनेट कर रहा होगा, अगर आपको लगता है कि यह जो shift है, आप लोगों का shift है, तो जरूर मे पर आप लोगों से कॉंटाक कर सकते हो guys, कुछ ले मिलते हैं प्ली अगली बीदिंस में अपके ले, आप सभी अपना फारिक ब्स्तिव प्सितिव पॉसितिव, प्सितिव और भाई